तो आप सभी वक्तों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप आज सब यहाँ पर उपस्तित हुए आज दृतिये दीवस है पर दृतिये दीवस होने पर भी आप सब का उत्सा जो है चरम सीमा पे दिखाई दे रहा है मुझे आशा है कल जो हमने श्री प्रभुपाज जी के श्रीमत भागवत में से और श्री हरी सूरी जी के टीका से जो हमने पढ़ा वो आप सब को अच्छा लगा होगा यदि आप सबको अच्छा लगा है और आप और सुनने के इच्छु है तो कृपिया जोर से हरी बोल कहिएगा तो मैं विशे शुरूप से धन्यवाद देना चाहता हूँ श्रीमान रिस्यमा कृपा प्रभु का जिनों ने मुझे यहां पर आमंतरन दिया जिनों ने यहां पर मुझे आमंतरन किया मैं आप सभी का बहुत बहुत देना चाहता हूँ प्रभु जो हमारी सबा में उपस्तित हुए है वे एक बहुत ही अतिशाय महात्मा व्यक्ति के वंशज जो है जिनकी टीका को हमको पढ़ने का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है जिनकी टीका को हमारे गुरु महराज ने वर्षों वर्षों तक गाया है उन श्री हरी सूरी जी के जो वंशज है वे आज यहां पर उपस्तित है उनका नाम है श्री सुदर्शन जी आज वे अपने परिवार सहीत यहां पर उपस्ति थे तो मैं बहुत-बहुत आभारी हूँ क्योंकि शास्त्रों में कहा गया है आत्मा वही जायेते पुत्र रूप में व्यक्ति स्वयम प्रकट होता है तो उनके वमशच के रूप में आज उनका यहां पर उनके परिवार का कोई यहां पर उपस्ति थे मैं इनको उनका आशिरवादी मानता हूँ कि उनके आशिरवाद के रूप में आज उनके वमशच यहां पर हम सब के सामने उपस्ति थे हम आरम करना चाहेंगे कल हमने जिस जगह पर कथा को अलप विराम दिया था उस जगह से हम आगे बढ़ना चाहेंगे कल हमने जिस जगह पर कथा को अलप विराम दिया था वहाँ पर दामोदर लीला में श्री भगवान ने अपने निचले होट को अपने दांतों से दबा दिया था और निचले होट को श्री हरी सूरी जी ने क्या नाम दिया था अधर और कल हमने उसका एक कारण देखा था कि भगवान ने क्यों अपने दांतों से अपने अधर को दबाया आज हम वहीं से आगे बढ़ेंगे किन्तु आरंब करते समय श्रुल प्रभुपाज जी के हम कुछ वचन सुनेंगे तो श्रुल प्रभुपाज जी के वचन अब हमारे सामने यहाँ पर है देखिए श्रुल प्रभुपाजी केते हैं हमें कृष्ण के विशय में सुनना चाहिए हम हमारे सर्वोच पिता श्री कृष्ण को बहुतिक्ता के कारण भूल गए है किन्तु यदि हम उनके विशय में श्रवन करें तो उनका स्मरण हमें होने लगेगा आप सभी भागयशाली है कि आप सब यहां कृष्ण के विशय में सुनने के लिए आए है इसी प्रकार श्रवन करते रहिए और आपका जीवन सफल हो जाएगा ये श्रुल प्रभुपाजी ने अपने प्रवचनों में हम सब के लिए कहा है तो हम सब को भगवान श्री कृष्ण के विशय में जितना हो सके उतना स्मरण करना चाहिए श्रवन करना चाहिए क्योंकि यही जीवन की वास्तविक सफलता है तो आईए आगे बढ़ते हैं क्योंकि हम यहां पे थे जहां पे भगवान उगरम तो है वीरम है पर महा विश्ण नहीं है भगवान कौन से विश्ण हो गए है लगू विश्ण देखिए श्रीला प्रभुपाजी क्या केते हैं श्रीला प्रभुपाजी केते हैं जब मया यशोदा चली गई भगवान को छोड़ कर उस समय श्री कृष्ण को क्रोधा गया उनके लाल-लाल होन फड़कने लगे दातों से अधर दबा कर श्री कृष्ण ने पास ही रखे हुए पत्थर से दही का मटका फोड डाला आखों में बनावटी आशु भर लिये और दूसरे घर में जाकर अकेले में माखन खाने लगे आप देख सकते हैं ये उसी दृष्ण का चित्र यहाँ पे चित्रांकन किया हुआ है अब मैंने कल एक कारण तो बताया था कि भगवान ने क्यों अपने दातों से अपने अधर दबाए पर श्री हरी सूरी जी यहीं पे नहीं रुकेंगे श्री हरी सूरी जी उसके पीछे का दूसरा कारण भी बताएंगे दूसरा कारण बताते हुए हरी सूरी जी कहते है भगवान स्वयम पीड है स्वयम पीड मतलब खुद को पीड़ा देने वाले हो गए है और उन्होंने ऐसा क्यों किया है उसके पीछे भी एक कारण बताते है ये उन्होंने शलोक लिखा है इसका चंद है शारदूल विक्रीडितम मैं इसको गाऊंगा आप मेरे पीछे-पीछे दोहराईएगा यन्मामं कगतं पिवंतम पिचा hostswny याम आप्रसू यन्मामं कगतं पिभंतम पिचा Lust प्रसू मचित्या प्यदुनाया वदयावन नागो लवो स्याइः मचित्या प्यदुनाया वदयावन नागो लवो स्याइः किंत्वत्राधर संगते फलमिदं मत्वाद्विजाग्रियस्तदा ट्रादर संकते फलमिदं वत्वाद विजाग्रे स्तादादादा चक्रेखिक्षिता अच्छतस-तमधरं शिक्षेरिता यद्विजादादा शिक्षेरिता यद्विजादादार् यन माम अंक गतम में माता यशोदा की गोद में बैठा हुआ, पिबंतम अपिचा, क्या पी रहा था उस समय में? दूद पी रहा था, स्तन पान कर रहा था, स्तन्यम विहायह मुझे छोड कर चली गई, कौन प्रसू, मेरी माता मुझे छोड के चली गई, प्रसू कहते हैं माता को कि योखोन चीटर जाए को का कोई दया नहीं है वेसे चोड़ के चलिकल गई पर हरी सुरी जी बोलते हैं भगवान ने उस समय सोचा ना अगो लवो स्याईह इसमें महिया यशोदा का तनिक भी दोश नहीं है कोई भी दोश नहीं है अच्छा क्यों दोश नहीं है अगले लाइन में बोलते हैं किन्तु अत्र अधर संगत है फलमिदं अरे ये तो अधर जो है अधर का एक अर्थ होता है जो नीचे गिरता रहता है उसको समाज में क्या कहते है अधर जैसे निचला होट है उसको आप छोड़ दोगे तो स्वाबावी कुरूप से वो नीचे गिरने लगता आप समझ रहें इसलिए अधर के दो अर्थ होते एक अर्थ होता है निचला होट दूसरा समाज में जो व्यक्ति खुद तो नीचे गिरता है अपने साथ साथ दूसरों को भी नीचे ले जाता है भगवान की सेवा से दूर ले जाता है ऐसे व्यक्ति को क्या कहते है अधर इसमें मैया यशोदा का दोश नहीं है इसमें उस व्यक्ति का दोश है जो नीचे गिर रहा था कौन नीचे गिर रहा था उस समय अगनी में दूद तो उस अधर का दोश है जो नीचे गिरने वाले व्यक्ति का दोश है इसमें मैया का दोश नहीं है अच्छा जब समाज में ऐसे अधर लोग भक्तों को भगवान की सेवा से दूर करने लगे तो भगवान ने सोचा तब ऐसे अधरों को समाज में रहने वाले ब्रामनों के द्वारा शिक्षा दी जानी चाहिए दी जानी चाहिए कि नी दी जानी चाहिए? दी जानी चाहिए. और ब्रामनों को संस्कृत में कहते हैं द्विज. तो बोलते भगवान ने सोचा इस अधर को मैं द्विजों द्वारा शिक्षा दूँगा. किसके द्वारा शिक्षा दूँगा? द्विजों. द्विज का पूड अर्थ है दांत क्योंकि शरीर में दांत भी दो बार जनम लेते हैं एक बार दूद के दांत होते हैं और एक बार पक के दांत होते हैं इसलिए दूज का दूसरा अर्थ क्या है दांत इसलिए भगवान ने सोचा कि अधर को दूज के द्वारा शिक्षा देना आवश्य ये सोचते हुए भगवान ने अधर को, किसके द्वारा शिक्षा प्रदान कर दी? द्विजों के द्वारा, अपने दांतों के द्वारा शिक्षा प्रदान की. यह इस कानुवाद है देखिए मैया यशोदा का चित मुझ में लगा हुआ है किन्तु जो उन्होंने मुझे त्याक कर दूद की रक्षा करने में दया का अभाव प्रदर्शित किया उसमें उनका कोई अपराद नहीं है यह तो अधर अर्थात समाज में नीचे गिरने वाले लोगों के कारण होता है और ऐसे अधरों को समाज के सर्वश्रेष्ट द्विजो द्वारा दंडित करना चाहिए यही सोचते हुए भगवान ने अधर यानि निचले होट को द्विजो यानि दांतों के द्वारा प्रता मैं वो अकेले में माखन खाने का गूड रहस्य बताता हूँ देखिए भगवान ने जब मटकी फोड़ा तो दही का मटकी था किसका मटकी था वो दही पूरे आंगन में दही दही सब जगह हो गया था पर भगवान ने ना तो दूद पिया ना दही खाया भगवान ने अके अकेले में जाके क्या खाया माखन काया और माखन जो है यह सब का सार होता है क्योंकि दही को मतने से वो निकलता है तो वो दही का भी क्या है वो सार है सभी दूद का समस्त दूग्द पदार्तों का सार है वो मखन उस समय हरी सुरी जी एक शलोक लिखते हैं उस शलोक में बतात यानुड ने अकेले में मख्हन खाकर या प्रदर्षित किया ये शलोक एक कटिन चंद में है आ रहे हैं मैं इसको गाओंगा मेरे पीछे पीछे गाईएगा अब भीपुले श्वपि सट्सूरसे अमश्टव्यो मनी शिना सारा अन्वेष्टव्यो मनीशिनासार सम्सारोन वर्थास्यात तदेतिनवनीत संग्रहाद्ध्वनितं अरी सुरी जी कहते हैं विपुलेश्वपी सत्सूरसेश्व रसेश्व बहुत सारे रस फैले हुए हो आपके सामने भगवान के सामने बहुत सारे रस फैले हुए थे दूद, दही, बहुत सारे रस फैले हुए थे अन्वेश्टव्यो मनीशिना पर मनीशी जो बुद्धिमान व्यक्ति है वो ढूंड के निकालता है सभी रसों का सार सभी रसों का क्या ढूंड के निकालता है सार क्योंकि उन सभी दूद पदार्थों का सार जो है वो मक्कन था तो भगवान ने बाकी सारे दूद पदार्थ नहीं खाए पर भगवान ने क्या खाया वहाँ पे मकन जो सभी दूद पदार्थों का सार है हरी सूरी कहते हैं संसारो अनवर्थ हस्याद तभी जाके आप कह सकते हो कि आपने सभी पदार्थों का सार ग्रहन किया है सभी को कहते हैं सम और सार तभी जाके आप समसार में रहे हो अगर आपने सम सार ग्रहन सम मतलब सभी का क्या ग्रहन किया है आपने सार जब आपने सभी यानि सम का सार ग्रहन किया है तभी जाके आप वास्तव में संसार में जीए वरना आप संसार में नहीं जीए यही भगवान बताना चाहते हैं अच्छा इसके पीछे एक और गूड रहस्य भी है जो हरी सूरी जी ने छुपा रखा है क्या रस तो कहते हैं खाने पिने वाले पदार्थ को रस कहते हैं रस का एक दूसरा भी अर्थ होता है जो हरी दय में खुशी होती है उसको रस कहते हैं हरी सूरी जी कहते हैं संसार में बहुत सारी खुशिया है पर बुद्धिमान व्यक्ती ने जो सभी खुशियों का सार है सबी खुशियों का सार कौन सा रस है वो है भक्ती रस वो ढूंड के निकालना चाहिए जीवन में बहुत सारे रस मिलेंगे हमको पुत्र बनने का रस पिता बनने का रस पती बनने का रस वो सारे रस तो है पर सबी रसों का सार एक ही रस है और वो कौनसा रस है भक्ती रस मनिशी व्यक्ती ने सभी रसों का सार ढूंड के निकालना चाहिए और जीवन में भक्ती करना चाहिए तबी जाके वो व्यक्ती सच में समसार में जिया अन्यथा जो भकती नहीं किया वो कभीभी संसार में वास्तव में नहीं जी आए यह भगवाण ने सभी वस्तूइं के सार माखन खाकर दिखाया जहाए देखिये संसार में अनेक रस होने पे भी विदवान व्यक्ति को सभी रसों का सार डूढना चाहिए जिससे संसार अनवर्थ, अनवर्थ मतलब जो नाम है जैसा नाम है उसका मतलब सिद्ध हो जाए यही तथ्य माखन खाते हुए भगवान के द्वारा प्रकट हुआ उस समय श्रील प्रभपाजी बताते हैं श्रीमत भागवत के अपने अनुवाद में कि उस समय माता यशोदा पुना वापस आई आप देख सकते हैं माता यशोदा पुना वापस आगई है और माता यशोदा जब पुना वापस आई उस समय शुल प्रभुपाजी क्या वरणन करते हैं अपने श्रीमत भागवतम में देखिए यशोदा जी ओटे हुए दूद को उतार कर फिर मतने के घर में चली आई वहाँ देखती हैं तो दही का मटका टुकड़े टुकड़े हो गया है वे समझ गई कि ये सब मेरे लला के ही करतूत है साथ ही उन्हे वहाँ न देखके यशोदा मता हसने लगी आप देखिए बहुत सिम्पल काम किया यशोदा मता क्या करने लगी उस समय हसने लगी अब यशोदा माता हस रही है इसके पीछे भी कवीवर श्री हरी सूरी के हृदय में भगवान ने कुछ रहस्य छुपा के रखा है आप सब जानना चाहते हैं माता यशोदा क्यों हसने लगी तो देखते हैं श्री हरी सूरी जी वहाँ पर क्या कहते हैं देखिए उनोंने ये श्लोक में माता यशोदा के हसने का रहस्य बताया है मेरे पीछे-पीछे दोराईएगा निरर्थकंदुक्दमिदंप्रयाती त्यासंसयत्नाहमिवावनेस्य ततोधिकोभूद्व्ययएशचित्राम आलक्षसादै वगतिम जहास यशोदा महिया सोचे अपने मन में निरर्थकंदुक्दमिदंप्रयाती अरे मैं सोच रही थी ये उबलता हुआ दूद निरर्थक व्यर्थ में उबला जा रहा है जो दूद उबल रहा था अंदर वो व्यर्थ में उसका नुकसान होने वाला है इसलिए आसाम सहयत्ना मैंने जतन किया उस दूद को बचाने के लिए जो उबला जा रहा था अंदर परिणाम क्या हुआ ततो अधिकोभूद वे उससे ज़्यादा दूद तो मेरा नुकसान हो गया जितना बचाने गई थी उससे कहीं गुना अधिक मेरा क्या हो गया नुकसान हो गया अरे जो करने गई थी वो कार्य तो हुआ नहीं और उससे वड़ा नुकसान में लेकर बैठ गई आलक्ष साद्धाईव गतिम, देखो भाग्य की कैसी विडम बना है, इस पर यश्वदा मया हसने लगे, यह उसका अनुवाद है, मया यश्वदा ने सोचा चूले का दूद व्यर्थी नश्ठ हो रहा है, इसलिए मैं उसे बचाने के लिए दोड़ पड़ी, किन्तु परिण मया यह हुआ कि जितना बचाने गई थी, उससे अधिक तो मेरा नाश हो गया, ऐसा सोचते हुए भाग्य की गति पर मया यश्वदा हसने लगे, अब हमको बहुत साधारन लग सकता है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, पर हरी सूरी जी ने इसके पीछे एक बहुत बड़ा चुपा के रखा, क्योंकि सभी शास्त्रों के ग्याता थे, इसके पीछे उन्होंने एक बहुत बड़ा न्याय चुपा के रखा है, न्याय शास्त्र में उस न्याय को कहते हैं, वधू माश मापन न्याय, मेरे पीछे दोरा येगा, वधू माश मापन न्याय, अब ये न्य क्या होता है ये श्री हरी सुरी जी ने इस श्लोक मेर छुपा कर रखा है क्या न्याय है ये एक समय की बात है उज्जेन में एक बहुत बड़ा पंडित था ब्रामन था उसने एक वरत लिया था उसने वरत क्या लिया एक दिन हर द्वादशी को एका दशी का जो अगला दिन हो तो पहले द्वदशी के दिन, जो भी उसके घर पे आया, याचक उसको एक-एक मुठी राजमा देने लगा, धीरे-धीरे उसकी प्रसिद्धी फेलने लगे, अरे हर द्वदशी पे ही यह पทำनल, जो भी जाएगा उसके घर पे उसको एक मुठी भरके क्या देगा, माश, तो ब्रामन भी परिशान हो गया, अब मैं क्या करूँ, उस दिन तो कैसे कैसे उसने उधार दे कर राजमा सब को दे दिया, एक-एक मुठी, पर अगले द्वादशी की चिंता उसको उसी दिन से सताने लगी, कि मैं क्या करूँ, फिर उसके मन में बहुत बहुत अच्छा उप उसकी मुठी बोट छोटी है, अगली बार उसके हाथ से दान कराऊंगा मैं, आप समझ रहे हैं, तो मेरा राजमा कम कर्च होगा, जब अगली बार कुल वदू ने राजमा देने के लिए वहाँ पे खड़ी रही, तो वो इतनी सुंदर थी, सारे बिख्षुक देखके आकर जब भी लाइन लगी जितनी आज से पहले कभी नहीं लगी थी, आप समझ रहे हैं, तो जितना बचाने गए थे, उससे अधिक क्या हो गया हमारा नुकसान हो गया, इसको कौन सा नयाय कहते हैं, वदू माश मापने, ये नयाय श्री हरी सुरी जी ने अपने इस ग्रंथ के अच्छा, आपने आज तक ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा होगा, जो दूसरों के घर में चोरी करते हैं, पर अपने ही घर में चोरी करने वाला चोर, इससे पहले शायद आपने नहीं देखा होगा, आप देख सकते हैं, अपने ही घर में चोरी करने वाला, कौन सा चोर ह हुआ है श्रील प्रभुपाजी पताते हैं वहाँ पे इधर उधर ढूड़ने पर पता चला कि श्री कृष्ण एक उल्टे हुए उखल पर बैठे हैं क्या आप देख सकते भगवान को उल्टे उखल पर सीधे पर नहीं बैठ सकते क्योंकि सीधे में जो है वहाँ तो उसका भ है कि कहीं मेरी चोरी खुलना जाए इसलिए चौकनने हो के चारो और ताकते रहते हैं उस समय श्रुले जीव गोस्वामी केते हैं पकड़ने वाले की तो दोई आख रहती है पर चोरी करने वाले की हजारों आखे रहती है बगत तो अजूट नहीं बोल रहे है इनी को कहते ह सहस्र शिर्शा पूरुशा सहस्राक्षा सहस्रापात ये सच में सहस्रा आख वाले चोर है सच बात बोलेंगे तो ये भगवान विश्नु है जिनके हजारों हाथ है और हजारों आखे है सच में ये जब चोरी करते हैं तो ये हजार आख वाले चोर है इसलिए चौकनने हो के चारोर ताक्ते जाते, यह देख कर यशोदार आने पीछे से धीरे धीरे उनके पास जा पोची, उस समय श्री हरी सूरी जी कहते हैं, देखो भगवान का उदार श्वभाव कैसा है, मेरे पीछे दौर आईए, नाहियते वदान्यस्या, सच्छी लंखल संगता, उलूखल कृतावासो, प्यवदार्यान चुतोचुता, अरी सूरी जी कहते हैं, नाहियते वदान्यस्या, जो दानी व्यक्ति होता है, बहुत दानवीर होता है, नाहियते, उसके दान देने की जो उसका स्वबा होता है, वो कभी कम नहीं होता, खल संगत ह, यद्यपी वो व्यक्ति किसी खल के संगत में भी आ जाए, खल कहते हैं दुष्ट व्यक्ति को, किसको कहते हैं खल, दुष्ट व्यक्ति की संगती में आने पे भी उसका अच्छा गुण जाता नहीं है दान देने का, देखिए न, यहां भगवान खल नहीं, उलू उलू खल, उलू केते हैं बड़ा, बड़े खल के संगत में बेटे हैं, कौनसे खल के संगत में बेटे हैं, उलू खल, यानि बड़े खल की संगत में बेटे हुए हैं, पर बड़े खल के संगत में बेटने पे भी अपने दान करने से भगवान कभी चुके नहीं, अचुत है, कभी गिरते नहीं अपने व्रत से, इसलिए अपने ओधार्या से भगवान गिरे नहीं, यद्यपी उलू खल, उलू खल का एक अर्थ होता है उलू खल का दूसरा अर्थ होता है, उलू मतलब बड़ा और खल मतलब दुष्ट, बड़े दुष्ट व्यक्ति पे बेटे हैं, उल खल पर बैठने के बाद भी भगवान अच्युत अपने ओधार्या के गुण से च्युत नहीं हुए, उस समय शुला प्रभुपाजी बताते हैं, जब श्री कृष्ण ने देखा कि मेरी माँ हाथ में छड़ी लिए मेरी ही और आ रही है, तब छट से ओखली पर से कूद अब मुझे बहुत अच्छा लगा बगतों जब मैंने ये प्रभुपाजी के दवारा पड़ा, मुझे बहुत अच्छा लगा, क्यों अच्छा लगा मैं बताता हूं आपको, शास्त्रों में दिया हुआ है, यस्य भएन सूर्य उदयती, यस्य भएन वातो वाती, जिसके जिसके भाई से सूर्य उगता है। जिसके भाई थोड़ा सा पिलाने का जो काम किया है। लेकिन आज उनके हृदे में पहली बार मया यशोदा ने थोड़ा सा डर यद्यपी ये डर आध्यात्मिक है भोतिक डर नहीं है। फिर भी थोड़ा सा डर उत्पन कर दिया है। ऐसे मया यशोदा की जय हो क्योंकि और कोई व्यक्ति ये काम नहीं कर पाएगा। जो दशरत से नहीं हो पाया, जो कोशल्या से नहीं हो पाया, जो भगवान के और किसी मातापिता से नहीं हो पाया, वो कार्य एक व्यक्ति ने किया है। और वो कौन है, मया यशोदा है, वो कारे करके दिखाए है। और मैंने आपको कल बोला था, भगवान की एक एक उपाधी यशोदा मया निकाल देगे। हम सभी सुबह गाते हैं। अब आप मुझे बताईए ये देखकर, भगवान यहां पे उग्र है या अनुग्र है। भगवान गुस्से में है या खुड डरे हुए है? अनुग्र है। यहां वीर है या अवीर है? वीर होते तो डटके खड़े रहते हैं। जो वीर नहीं होता वो ही भाग जाता है मैदान से। यहां वीर है या अवीर है? अच्छा महा विष्णु है या लगू विष्णु है? अच्छा कहते हैं सर्वतो मुखम सब जगा उनका मुख है सभी दिशाओं में अगर सभी दिशाओं में उनका मुख है तो क्या मैया यश्वदा के दिशाओं में मुख कर सकते हैं इस समय ह सबी दिशाव में हो सकता है लेकिन मय्या यशोदा के तरह उनका मुख नहीं है आप समझ रहें भगवान कи जो भी सारी भगवत्ता है उनकी जो सारी उपादियां है भगवान होने का जो उनका गौरव है वो भगवान को मय्या यशोदा है तुम्हारे वरिंदावन के बाहर रखना वो सब, वरिंदावन के अंदर तुम्हारा एक-एक उपादी जो है, तुमको छोड़ना पड़ेगा, सर वो पादी, विनिर मुख, ये भक्तों के लिए नहीं, ये भगवान के लिए भी लागो होना चाहिए, सबी उपादीयों से मुख थोकर रहे हैं वरिंदावन में, एक आम नागरिक की तरह जीवन व्यतीत करना होगा आपको, तभी जाके प्रेम बढ़ेगा, उसकी विना कभी प्रेम नहीं बढ़ सकता हैं, उस समय हरी सूरी जी कहते हैं, देखो, भगवान सभी दिशा में देख रहे थे, पर एक दिशा में नहीं देख रहे थे, कौन सी दिशा में नहीं देख रहे थे? यशोदा मुएया के दिशा में भगवान नहीं देख रहे थे, उस समय हरी सूरी बोलते हैं, देखो यशोदा मया के हाथ में बाए हाथ में छोटी सी छड़ी है आप देख सकते है जिस पास से देखोगे तो छोटी छड़ी यशोदा मया के बाए हाथ में दिखाई देए आपको इस पे श्री हरी सुरी जी अपने एक श्लोक रच के कहते है मेरे पीछे गाईए का श्लिष्यद रोशं मनोयावत तावद इशह परांग मुखः सुक्ष्मवेत्राश्रितस्यावि भवे दित्यभवत्स फुटम श्री हरी सुरीज केते हैं श्लिष्यद रोशं मनोयावत देखो आप सभी सुनो जब तक मन में थोड़ा सा भी रोश लगा हुआ है चिपका हुआ है थोड़ा भी गुस्सा है भगवान के प्रती जब तक यशोदा मैया के मन में थोड़ा सा भी गुस्सा बाकी था भगवान के प्रती तावद तब तक इशह भगवान परांग मुकह, दूसरी तरफ चहरा करके रखे थे, आप समझ रहे हैं, जब तक यशोदा मैया के मन में थोड़ा सा भी क्या रह गया था, रोश, तब तक भगवान ने अपना चहरा उनकी तरफ नहीं किया, सुक्ष्म वेत्रा श्रितस्यापी, यद्यपी मैया यशोदा ने सुक्ष्म वेत्र, सुक्ष्म का अर्थ होता है छोटी और वेत्र का अर्थ होता है चड़ी, बड़ी चड़ी नहीं पकड़ी थी, कौनसी चड़ी पकड़ी थी एक दाम, चोटी, सुक्ष्म वेत्र पकड़ क नहीं देखा अच्छा ये तो सही बात है पर इसमें गूड रहस्य भी चुपा हुआ है दुसरा अर्थ हम सभी भक्तों के लिए है सभी भक्तों के लिए हरी सूरी जी कहते हैं जब तक हम भक्तों के मन में भग्वान के प्रती थोड़ा सभी क्रोध है थोड़ा सभी प्रती कूल भाव है तावद इशह परांग मुखा तब तक भग्वान कभी हमारी दिशा में नहीं देखेंगे आप समझ रहे भक्तों जब तक हमारे मन में थोड़ा सभी भग्वान के प्रति रोश रहे गया है कि भगवान क्यों मुझ पे कृपा नहीं करते तावद इशह परांग मुख तब तक भगवान परांग मुख रहेंगे सुक्ष्म वेत्रा श्रितस्यापी सुक्ष्म का दूसरा सूक्ष्मा वेतर का दूसरा आर्थ है सूक्ष्मा ज्यान होने पे ब्रह्मा ज्यान भी हो आपको सूक्ष्मा ज्यान हो वेतर का दूसरा आर्थ होता है ज्यान यह देपी आपने ब्रह्मा ज्यान भी प्राप्त कर लिया हो पर जब तक आपका मन मन में थोड़ा भी भगवान के प्रतिकूल भाव है तब तक भगवान कभी आपके तरफ नहीं देखेंगे भगवान ने इस लीला के द्वारा ये एकदम स्पष्ट कर दिया देखिए जब तक मन में थोड़ा भी क्रोध है तब तक भगवान भी उस व्यक्ति से परांग मुख रहते हैं, बले ही वह व्यक्ति सुक्ष्म वेत्र, यानि छोटी छडी या सुक्ष्म गयान व्याला ही क्यों न हो, ये भगवान ने इस लीला से स्पष्ट कर दिया, अच्छा, फिर भी धीरे धीरे शुल प्रभुपाजी बताते हैं अपने अनुवाद में कि मैया यशोदा भाग भाग के उनको पकड़ना चाहती थी, पकड़ने का प्रयास करना चाहती थी, बहुत प्रयास के बाद उन्होंने अंततह भगवान को पकड़ लिया, देखिए शुल प्रभुपाजी क्या कहते हैं, प्रभुपाजी पड़ गई, तीरे दीरे मया यशोदा थक गई, थक गई मतलब उनके मन से वो क्रोध निकल गया, क्योंकि बहुत थक गई थे उस समय, श्रीले जीव गोस्वामी गोपाल चम्पू में कहते हैं, जैसे पूर्व दिशा में एक बड़ा बादल हो, और उत्तर दिशा में एक छो यशोदा का जो शरीर था वो बहुत बड़ा था, और कृष्णा का शरीर बहुत छोटा और फूर्तिला था, इस कारण से मया यशोदा भगवान श्री कृष्णो को पकाड नहीं पाई, दीरे दीरे मया यशोदा जो है वो ठक गई, और उसके बाद शुलप्रभुपाजी क पीछे पीछे चोटी में गुथे हुए फूल गिरते जाते, इस प्रकार सुंदरी यशोदा जियों तियों करके उन्हें पकड सकी, यशोदा मया श्री कृष्णा का हाथ पकड कर उन्हें डराने धमकाने लगी, तो बहुत समय तक तो भगवान कृष्णा पकड में नहीं पिर एक समय जीव गोस्वामी बताते हैं भगवान श्री कृष्णा ने थोड़ा रुक के पीछे देखा कि मया यशोदा किदर है, जब देखा तो तुरंद मया यशोदा की आखों में उन्हें देख लिया, आखों में देखते ही भगवान सक पका गए और एक ही जगा पे एक दम खड़े हो गए, चित्र की तरह, उस समय मया यशोदा ने भाग के आके उनका हाथ पकड़ लिया, जब हाथ पकड़ लिया तो पकड़ कर उन्हें दराने धमकाने लगे, उस समय श्री कृष्णा की जहांकी बड़ी विलक्षन हो रही थी, अपरात तो किया ही था, इ अपने दोनों आखो को मल रहे है भगवान उस समय, अच्छा क्यों मल रहे है इसका भी रहस्य बताया गया है, आच्यरे कहते हैं उनके अाखों में काजल लगाया हूँ, अंजन लगाया हुआ है, अब भगवान रोहेंगे तो सारा काजल फैल जाएगा चेहरे पे, और जब जुरूला दिया तुमको बहुत अच्छा काम किया है हम बहुत दिन से प्रतिक्षा कर रहे थे कभी अच्छे तुमका अच्छी तुमारी पिटा ही हो जाया तुम रो और हमारे चित को हमको अच्छा लगे क्योंकि भगवान के बहुत सारे दोस्ते जो भगवान को इस तरह से चिडाते रहते हैं और जीव गुस्वामी कहते हैं उस दिन भगवान का एक नाया नाम पढ़ गया भगनाश भगनाश मींज भगन आशा यस्य जिसकी आशा भंग हो गई दूद पीने की उसको नाम पढ़ गया भगनाश तो भगनाश ये नाम उस समय भगवान कृष्ण के द दोस्तों ने रखा, हाथों से आखे मल रहे थे, इसलिए मूपर काजल की शाई फैल गई थी, और पिटने के भए से आखे उपर की ओर उठ गई थी, उनसे व्याकुलता सूचित हो रही थी, ये श्री प्रोपद अपने श्रीमत भागवत के अनुवाद में लिख कर देते हैं उस समय कभी बर श्री हरी सूरी भगवान के रोने का रहस्य समझाते हैं, भगवान क्यों रोने लगे उस समय, तो ये श्लोक उन्होंने लिखा है, श्लोक का छंद है वसंत तिलकम, ये ब्रह्म समीथा जैसे गाते हैं, वैसे ही हम गा सकते हैं, मेरे पीछे दौर आईएगा आलंब्ययस्टि मन्या बलयापिसंप्रा त्यंगी कृतास बलते तिविचिंध्यकृष्णा स्वस्मिन अपी प्रबलताम रुदित छेना ब्यक्ति चकार रुदितम हिबलं शिशुराम ये सबी के सबी श्लोक जो है यहीं इसी नासिक में पुन्य भूमी में लिखे गए थे इसी नासिक में बेट के श्री हरी बबशा स्री श्री हरी सूरी जी कहते हैं मैंने बारा वर्ष तक भगवान के लिए तपस्या किया था जो तपस्या मैंने कल बताया था उसके बाद उन्होंने एक शलोक में लिख कर दिया है इत्थम भूरी समर्थितह सा भगवान इस प्रकार बहुत सारी साधन करने पे भगवान स्वयम एक बार प्रकट हुए और मुझे बोला एक चीज़ भगवान ने हरी सूरी जी को एक चीज़ बोला था मैंने जो जो कृड़ाएं की द्वापर यूग में उस समय मेरे हृदे में जो जो चल रहा था उस सब का बीज तत सर्वं तव बुद्धी गोचरम अनायासम कर तुमारे बुद्धी गोचर कर दूंगा अनायास आस्थानी से तुमको समझ में आ जाएगा ऐसा मैं तुमारे लिए विवस्ता कर लिखा ऐसा भगवान ने उनको आदेश दिया तुम सिर्फ लिखो अपने काव्य शक्ति का प्रदर्शन करो और उस समय भगवान ने उनको दो नामों से बुलाया तुम चेहार भक इतीव है अर्भक है मेरे पूत्र मैं तुमको स्विकार करता हूँ अध्यात्मिक जगत में बस मेरा एक कार्य करो मैं तुमारे रिदय में ये बीज दे रहा हूँ इसको लिखो क्योंकि कोई व्यक्ति कोई कवी 10, 12, 15 ऐसे शलोक लिख सकता है पर 4650 ऐसे श लिखी गई थी 10 ऐ 12 वर्षों में 4,650 लोक लिख कर निकालना वो भी शरीमत भागवत पढ़के अपनी पूरी साधना करके ये किसी मनुष्य के मस्तिष का कारे नहीं है इन्होंने अपने गरंत में ही लिख कर दिया है कि भगवान ने स्वय में एक बार दर्शन देखके खुश था पर किन्तु भगवान ने एक बार दर्शन देखके मुझे जो आग्या दिये उस पे मैं इसलिए मैं लिख रहा हूँ तो हरी सुरी जी इस श्लोक में रहस्य बताते भगवान क्यों रोने लगे उसका एक रहस्य इस प्रकार है भगवान सोच रहे है आलंब्यय य ची शब्द होता है अबला भगवान श्री कृष्ण सोच रहे थे ये है तो अबला यशोदा है तो कौन है अबला मतलब स्त्री है पर आलंब्यय यश्टिम अभी हाथ में उसने कुछ पकड़ के रखा है क्या पकड़ के रखा है इस समय चड़ी उससे बन गई है सबला क्या सबलता दिखा रही है मतलब अपना ताकत दिखा रही है मेरे सामने अच्छा विचिंत्य कृष्ण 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 भी सोचने लगे मैं भी जवाब देना चाहता हूं अच्छा मैं क्या करूंगा अगर ये सबलता दिखा रही है तो मैं उससे बड़ी प्रबलता दिखा के अच्छा, क्या प्रबलता दिखाऊगे? आखरी लाइन में हरी सूरी जी कहते है, रुदितम ही बलम शिशुनाम अरे बच्चों का एक ही बल होता है, क्या बल होता है? रोना. और अगर आपको यकिन नहीं हो, कि बच्चों का बल रोना होता है, तो अगर कोई एक बच्चा यहां पर आ जाए और जोर से रोने लगे तो सभा का मूड खराब हो जाएगा सही बात है कि नहीं है इतने सारे भक्त एक तरफ और एक बच्चा एक तरफ तो हरी सुरी जी एकदम बराबर केते रुदितम ही बलम शिशुनाम वो अबला से सबला हो गई रहेगी पर मैं भी प्रबल बनके दिखाओंगा और मैं अपना अकेला जो मेरा सामरत है वो यहां पर प्रकट करूँगा और मेरा सामरत है रोना यह देखिए इस कानुवाद है बगवान ने सोचा हाथ में छड़ी पकड़ कर यहां अबला यानि नारी बहुत सबला बलशालीनी हो गई है अगर ऐसा है तो मैं भी अपनी प्रबलता दिखाऊंगा कौन सी प्रबलता रोना ही बच्चों का सर्वोत कृष्ट बल है इसमें हरी सूरी जी ने एक बहुत गूड नीती शास्तर का रहसे छुपा के रखा है इसमें उन्होंने चानक के नीती से एक शलोग के आधर पे ये शलोग बनाया है चानक के नीती में ये शलोग हमारे सामने आता है देखे मेरे पीछे दोर है येगा दुर्बल अस्या बलम राजा, चौरानाम अनृतं बलम, बलम मुर्खस्या मौनित्वं, बालानाम रोदनाम बलम, बहुत आसान संस्कृत में है, बहुतों को समझ में आ गया होगा, दुर्बल अस्या बलम, राजा, दुर्बल व्यक्ति का बल कौन होता है, राजा, यानि सरकार या राजा जो है, वो दुर्बल व्यक्ति का बल बनता है, यदि कोई बहुत बलचाली व्यक्ति किसी को, किसी के खिलाफ कुछ गलत कारे कर दे, तो सरकार दंड दे सकती है उस बल बल चाली वेक्ति को चवरा अनाम और चोरों का बल क्या है अन्रितम जूट बोलना चोरों का बल है जब तक चोर जूट बोल रहा है तब तक वो बल चाली जैसे ही सच बोल दिया उसने एक बार भी सच बोल दिया है उसने, महाँ पकड़ा गया वही पर चौरा नाम अन्रितम जुट बोलना ही उसका बल है बलम मूर्खस्य मूर्ख व्यक्ति का बल होता है क्या मौनित्वान चूप रहना मूर्ख व्यक्ति का बल है आप समझ रहें जब तक मूर्ख व्यक्ति चूप रहेगा तब तक वो बल चाली है जैसे मुझ खुल गया उसका वहीं बल चला गया समझ में आजाएगा ये एक नंबर का मूर्ख व्यक्ति है और बाला नाम रोदनाम बलम और बच्चों का एक ही बल है क्या बल है? रोना ये बात है इसलिए प्रभुपाज जी हमेशा कहते थे यदि हरे कृष्ण महामंत्र का जब करना है तो ऐसे जब करना चाहिए जैसे कोई बच्चा अपनी माता के लिए रो रहा हो क्योंकि जब बच्चा माता के लिए रोने लगता है बाकि सारे काम जो है वही के वही रह जाते है और बच्चों के रोने का बल बाकि सभी बलों से अधिक रहता है इसलिए हमको भगवान के लिए रोना चाहिए आप देख सकते हैं हर एक शलोक में किसी शलोक में न्याय शास्त्र किसी शलोक में नीती शास्त्र किशी श्लोक में अलग-अलग रहस्य जो है उन्होंने छुपा कर रखे हुए है अच्छा, हरी सूरी जी बोलते हैं भगवान अपनी आखे मल रहे है आखे मलने का भी तो रहस्य होना चाहिए होना चाहिए कि नहीं? तो फिर आखे मलने का रहस्य है हरी सूरी जी बताते हैं मेरे पीछे दोराईएगा मदन ववाया दिमयोर हिमाहिमोस स्रयोकलंकम ममचाग्षिरूपयो कथम सहेनन वितिरोदन चलाद तदजनम्ख्ष लयतिस्म पानिना अरी सूरी जी कह रहे हैं मद अन्ववाय अरे मेरे बहुत बड़े-बड़े दो परिवार हो चुके इतिहस में कौन से दो परिवार हो चुके जिन में मैंने जनम लिया एक है सूर्य वम्ष और दूसरा कौनसा वम्ष है चंद्रवम्ष, ये मेरे अन्ववाय, मेरे परिवार है दोनों बड़े-बड़े हिमा हिमो, हिम कहते हैं चंद्र को अहिम, मतलब जो गरम है वो कहते हैं सूर्य को हिमा हिमो, ये हरी सूरी जी का शब्द प्रयोग है ये मेरे दो वम्ष है और उस वम्ष के आदी पुरुष है सूर्य और चंद्र और भगवत गीता में मैं ही कहने वाला हूँ मेरी एक आँख सूर्य है और मेरी दोसी आँख क्या है चंद्र और इन दोनों महा पूरूशों पे सूर्य और चंद्र पे अभी अपयष का कलंक लग रहा है और मैं अपने ही वंश के पूरवजों पे कलंक कैसे लगने दूँ यह संभव नहीं है मैं अपने हातों से अपने पूर्वजों का कलंक मिटाऊंगा ये सोचते हुए भगवान अपने दोनों हातों से अपने आख मलने लगे है आप में से कौन सोच सकती है कौन से मनुष्य मस्तिश की उपज हो सकती है आप समझ रहें ये किसी मनुष्य मस्तिश के उपज नहीं है भगवान ने उनके रिदे में बीज दिया है वो बीज जो है फलित हुआ है इस शलोक के रूप में ये इस कानुवाद है यह मेरे दो नेत्र सूर्य और चंद्र है और यह मेरे वम्ष के आदिम पुरुष है अब इनके उपर अपयश का कलंग फैले जा रहा है इस अपयश के कलंग को में कैसे जहन करो यह सोचते हुए श्री हरी ने अपने ही नेत्रों को अपने हातों से मल दिया ताकि अपने आदिम पुरुशों के उपर लगे हुए कलंग को वो मिटा सके उस समय प्रभुपाजी ने एक और बात भी कहा था अनुवाद में भगवान बहुत भाईबीत आँखों से देख रहे थे माईया ये शोदा को अब भगवान में कंसा भाई एक तो बोलते है भज़ा हूरे माना श्री नंदा नंदाना अभया चरणार विंदा जिनके चरण में अभय है आँखों की बात छोड़ दो जिनके किस में अभय है चरण में उनके आँखों में भय के से हो गया ये सवाल श्री हरी सूरी जी तो दिखाई दे रहा है के नहीं दिखाई दे रहा है, तो उसके पीछे का रहस्य भी देखिये, देखिये, हरी सूरी जी कहते है, मेरे पीछे दौर आईएगा, तवाभिधानम शडरी प्रभंजकम, भुवीति सद्भिर यदाहं प्रकिर्तिता, मैस्थिते द्वेशिनिरोष संभवा, कथम जनन्या मितितादर शेक्षणा, अरी सूरी जी बोलते हैं, दूसरे लाइन में देखिये, भुवीति सद्भिर, भुवी इस संसार में जो भी सद्भिर, जो भी सादू है, आप सब इसकौन मंदिर में आते होंगे, आप सबने बहुत सारे सादू देखे यदा हम प्रकीर्तिता, ये सारे सादू, भगवान कृष्ण सोच रहें, सारे सादू मेरा गुणगान करते हैं, क्या गुणगान करते हैं, पहले लाइन में वो गुणगान दिया है, तब अभीधानम, कृष्ण आपका नाम, शड़ अरी प्रभंजकम, छे शत्रूँ को मा करता है, अच्छा कौन बता सकता है मुझे छे शत्रूँ क्या है मनुश्य के, काम, क्रोध, लोग, मोह, मद, माचसर्य, छे शत्रूँ है, सभी मनुश्यों के, और ये सभी भग जो है ना, इस कौन मंदिर में, सभी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, तब आभी धानम, भगवान सोचरे, सभी भग लोग बोलते हैं, कि भगवान आपका नाम, छे शत्रूँ को खतम कर देता है, सही बात है कि नहीं करता है, कि नहीं भगवान का नाम, छे शत्रूँ को खतम, हाँ करता है, भगवान सोचरे, अगर ऐसा है, मेरा नाम तो छोड़ो, मैस थीते, मैं यहाँ प फिर भी यशोदा मया में क्रोध रह गया सारे लोग इतिहास इस बात का साक्षी रहेगा कि मेरे रहते रहते क्रोध वहाँ पर मौझूद था जबकि मेरे नाम लेने से क्रोध चला जाता है पर अब इतिहास में मुझ पे इतिहास में जब लोग पीछे देखेंगे तो बोलेंगे आरे इतना बड़ा-बड़ा बात करते थे पर इनके रहते रहते महिया यशोदा में क्रोध रह गया अब यह जो है मुझसे सहन नहीं होगा इसलिए भगवान डर के देखने लगे महिया यशोदा के तरफ जब बंद करो क्योंकि अभी मेरी जो प्रशस्ती है वो भी नीचे जाने वाली है जितना आप में क्रोध अधिक रहेगा उतनी मेरी प्रशस्ती नीचे जाने वाली है इसलिए भगवान डर के महिया यशोदा की तरफ देखने लगे देखिए यहाँ पर अनुवाद है सभी सादू यहाँ कहते हैं कि कृष्ण आपका नाम काम क्रोध लोब इत्यादी छे शत्रूओं को मारता है अब मेरे नाम की बात तो रहने दीजिए मैं स्वयम यहाँ उपस्तित हूँ फिर भी महिया यशोदा के मन से कृष्ण नहीं गया मेरी प्रतिष्ठा पर आँच आने वाली है यह सोचकर हरी भाइभीत नेत्रोवाले हो गए अच्छा उस समय श्रिल प्रभपाजी बताते हैं कि भगवान को भाइभीत देखते हुए महिया यशोदा ने हाथ से छड़ी त्याग कर दिया प्रभपाजी कहते हैं जब यशोदा जी ने देखा कि लाला बहुत डर गया है तब उनके हृदे में वादसल्यस ने उमड़ाया उन्होंने छड़ी फेग दिया छड़ी जैसे हाथ से फेग दिया उस हाथ से भगवान का हाथ पकड़ लिया उस समय हरी सूरी जी बोलते है देखो बहुत important बात है यहाँ पे एक हाथ से छड़ी फेग दिया दूसरे हाथ से भगवान का क्या पकड़ लिया हाथ पकड़ लिया उस समय हरी सूरी जी बोलते है बहुत important बात है, सभी भक्त लोग सुनिये तावत जड़ाश्रयो युक्तो नयावत चेतनागमह युक्तम श्री शकरम दृत्वा साजहो यश्टिकाम जडाम अरी सुरी जी कहते हैं तावत जड़ाश्रयो युक्तो जड़ प्रकृती, हम सब इस जड़ प्रकृती भवतिक प्रकृती में रह रहे हैं जड़ का आश्रे तब तक युक्तो तब तक ठीक है मतलब भवतिक संसार में रहना तब तक ठीक है नयावत चेतनागमह जब तक आध्यात्मिक जीवन से आपका संपर्क नहीं हुआ हो, आप समझ रहें, जब तक आध्यात्मिक जीवन से हमारा संपर्क नहीं हुआ है, भक्तों से हमारी मुलाकात नहीं हुए, तब तक हमको कौन सी शक्ती का आश्रे लेना पड़ेगा, माय आश्रे, वो ठीक है, जिसको भक्त नहीं मिला जिवन में आज तक तावत जड आश्रे वी तब तुसका जड आश्रे लेना ठीक है पर एक बार चेतना आगम एक बार आध्यात्मिक चेतना का आगम हो गया उस समय जड का आश्रे लेना उचित नहीं है यही बात मैया यशोदा ने दिखाई जैसे ही भगवान का हाथ पकड़ा, चेतन पकड़ा, उसी समय जड़ को छोड़ दिया आप समझ रहे हैं, जैसे ही मैया यशोदा ने भगवान के चेतना, पूरे चिनमे हाथ को पकड़ लिया उससे पहले ही मैया यशोदा ने जड़ लकड़ी का त्याग कर दिया देखिए जड़ वस्तु का आश्रे तब तक लेना चाहिए जब तक चेतना का आगम होना जाए यही तथ्य उजागर करने के लिए चिन में भगवान का स्पर्श होते ही मैया ने जड़ लकडी को त्याग दिया अच्छा उस समय जीव गोस्वामी बोलते हैं कि महिया यशोदा और भगवान श्री कृष्णे में वाद वीवाद छिड़ गया आप सब जानना चाहते हैं क्या वाद वीवाद छिड़ा है जीव गोस्वामी के मुख से देखिए उन्होंने क्या लिखा है मेरे पीछे पीछे दोराईए अहो राजा सी चोराना चोरास्त्वत्पित्र गोत्र जा मैया यशोदा कृष्ण को कहती है अहो राजा सी चोराना वो चरों के सरदार, चोरों के राजस, उस समय कृिष्न fame को कहते है, कुछ बोलना ने मेरे बीबर में बोलना ने चोर तुमारे पिता के गोतर में होते होंगे, हमारे नंद महाराज के गोतर में इस प्रकार सीधा, अहो राजा सिचोरानाम चोरा स्थवत पित्र गोत्र जा सीधा भगवान ने मैया यशोदा को क्या बोला अब ये सब कहां से जीव गोस्वामी जी को मालूम बाप पूचो कि ये कौन से श्रीमाद भागवत में तो हमने कभी नहीं पड़ा किसी ने पड़ा है ये स्रीमाद भागवत में कि भगवान ने बोला कि चोरा यशोदा मया तुमारे पिता के गोत्र में उत्पन होते हैं हमारे गोत्र में नहीं तो ये जीव गोस्वामी जीव को कैसे मालूम पड़ा उससे पहले लिखना आरम नहीं किया है तो ये कह मस्तिश की कोरिक कलपन नहीं है ये इस समाधी में रह martial इख लिखा हुआ गरंत रहते हैं ये गोपल चम्पु जो गरंत लिखा गया है ये समाधिस्त हो के रादा दमदर मंदीर जो वपून में है और आदादामुदर मंदिर में ये गरंथ लिखा गया है वैसे ही श्री हरी सूरी जी ने यहाँ पे उनका समाधी है पास में वहाँ पे वो बैठके समाधी स्थोके उन्होंने अपने गरंथ 4650 श्लोक लिखा तो मनुष्य मस्तिश का कारे नहीं है अच्छा उसके बाद यशोदा महिया देखिए क्या बोलते है बगवान कृष्ण को यशोदा महिया डांट रही है बगवान कृष्ण को मेरे पीछे पीछे दोर आई है रे रे वाचो युक्ति सत्तम चोरोत्तम तुम नरोत्तम जातो पी वानर प्रियो वानर प्रकृति रेवासी अरे अरे जूट बोलने वाले वाचो युक्ति सत्तम अपनी बातों के जाल में फसाने वाले चोरोत्तम चोरो के सरदार तुम नरोत्तम जातो तुम सबसे बड़े व्यक्ति नंद महाराच से पैदा हुए हो फिर भी वानर प्रियो बंदरों से प्रेम रखते हो सही बात है कि और वानर प्रकृति रे और उनके साथ रेके तुम भे बड़ा बंदर बनके रहे हो अभी तब भगवान को बहुत और बुरा लगा उस समय जीव गश्वामी कहते है अगर ऐसा है ना तो मैं चला जाओंगा बंदरों के साथ फिर बोलना मत कि मेरा बेटा भाग गया इस समय भी बगवान माननी रहे आप समझ रहे है उसको कहते है ना हिंदी में कहते है कि ना बहुत ही अमीर पिता का बिगड़ा हुआ बेटा आप समझ रहे है हाँ इस प्रकार को जो स्वभाव दिखाया गया है वो भगवान ने यहाँ पे चरितार्थ किया है क्योंकि नंद महाराज सबसे धनाध्य वेकती है व्रज में और उनका ये जो पुत्र है ये किस प्रकार से बिगड गया है ये हम इस वार्तालाप में इस पर्ष्ट रूप से देख सकते है सीधा बोल दिया धमकी दे दिया अगर तुम्हें ऐसे बोल तो मैं बंदरों के साथ भाग जाओंगा तब महिया यशोदा ने हाथ पकड़ मैं पूरा संस्कृत यहाँ पे नहीं ला पाया हूँ सोच के जवब दिजेगा बगवान सच बोलते हैं या जूट बोलते हैं बगवान सच बोलते हैं अगर आप बगवान सच बोलते हैं तो बगवान ने जो उत्तर दिया यहाँ पे इस उत्तर पे विचार कीजे देखिए बगवान ने क्या का जब महिया यश्वदाना पूछा, क्यो रहे? वो मटकी किसने पोड़ा बता, सच बता ना, जूटने ही बोलना तब भगवान बोलने लगे वो परमेश्वर का दिया हुआ दंड था आप समझ रहे हैं? फिर महिया यश्वदाना पूछा, अच्छा, परमेश्वर का दिया हुआ दंड था तो मुझे बता बेटा कि बंदरों को मक्षन कौन कहला रहा था उस समय भगवान ने उतर दिया जिसने बंदरों को बनाया है वो यी बंदरों को खिलाएगा आप समझ रहे हैं? यह सज भी नहीं है और यह जुड भी नहीं है इस प्रकार का उतर भगवान ने दिया यह सब आचार्यों ने अपने गरंतों में बहुत रस इसमें निकाला है आगे हरी सुरी जी और भी रस निकालने वाला है इसमें क्योंकि हर एक चीज पर रोक के बोलने वाला है यह क्यूं हुआ? यह क्यूं हुआ? यह क्यूं हुआ? हर चीज पर यह क्यूं हुआ? ये सब रहस्या एक ही है आचारिय जिन्होंने अपने गरंथ में लिखके दिया है और वो आचारिय हमारा परम सौबाग्या है कि इस महाराश्ट्र के परम पवित्र नाशिक भूमे में उनका आविर्भाव हुआ वे पूरे जीवन भर यहां पे रहे और उन्होंने इस गरंथ की रचना की अरी सूरी जी बोलते हैं एक शलोक में पूरी लिला का रहस्या सुनना चाहते हो अब तक जो लिला हुई क्या लिला हुई है अभी तक भगवान आए माय यशोदा से दूद मांगा यशोदा माय ने स्तन पान कराया बीच मे भगवान को अत्रिप्त छोड़के चली गई भगवान ने सब विद्वम्स कर दिया, भगवान भाग गये, मैया यशोदा उनके पीछे भागी और मैया यशोदा ने पकड़ लिया, अब तक ये लिला हुई है, इस सब लिला का एक रहस्या, एकी श्लोक में अगर जानना चाते हो, तो हरी सूरी जी अगला श्लोक यहाँ बताते हैं, यह श्लोक का चंद अलग है, श्लोक का चंद है, श्लोक का चंद है, शिकरिनी, जैसे जगनात अश्टकम गाते हैं, वैसे हरी सूरी जी ने उस चंद में लिखा है, मैं गाने का प्रयास करूंगा, यह चंद थोड़ा कठीन है गाने में, मेरे पीछे गाने का प प्रोफ लदाम असंपाध्यम जो यदिक्षुद्रे किंचित्फलिनिदेना कर्मन्य भिरता यदिक्षुद्रे किंचित्फलिनिदेना कर्मन्य भिरता यदिक्षुद्रे किंचित्फलिनिदेना कर्मन्य भिरता प्तितिरहँ शतिरपिचा दूरा अस्थितिरहँ पुनर्मध्गामी चेट प्रती प्रती प्रताम आहंतास्यसुलबाद भगवान बोल रहे है हरी सूरी जी भगवान के वाणी को यहाँ पर बता रहे है भगवान बोल रहे है जीवन में यदि कोई मुझे संतोष देता है तो वो सुफल अदम बहुत बड़ा फल प्रदान करेगा आप सबको यह सभी मनुष्यों का करतव यह है कि जब मैं उनके जीवन में आऊं तो मुझे त्रिप्त करें आप समझ रहे हैं जब मैं उनके जीवन में चल के आऊं तो सभी मनुष्यों ने मुझे क्या करना चाहिए यशोदा मया को जो लीला हुई उसके साथ साथ बोल रहे है जब मैं चलके आऊँ आपके जीवन में तो आपका कर्तव यह है कि आप मुझे संतुष्ट करें भगवान बोल रहे हैं सुफल अदम इससे आपको अच्छा फल मिलेगा पट असंपाध्य मनुझो बट मनुश्य मेरी संतुष्टी को नहीं करता है मुझे छोड़ के चला जाता है सही बात है कि नहीं मुझे बीच में ही अत्रिप्त छोड़ के चला जाता है मेरी सेवा छोड़ के चला जाता है मनुश्य अच्छा क्यों चला जाता है शुद्रे किंचित कुछ थोड़ा प्रॉफिट कमाने के लिए थोड़ा कुछ बचाने के लिए संसार में चला जाता है फलीनी दीनकर्मनी अभीरत इस प्रकार दूसरे कर्म में लग जाता है और मेरा संतोष नहीं करता है भवित्री तस्या, उससे क्या होता है? अर्थक शतिर अपी वो जो चीज बचाने के लिए गया है जो कमाने के लिए गया है उससे बड़ा उसका नुक्सान मैं करबेटता हूँ और दूसरी बात तो सुनिये दूर स्थिती रहम और उसके जीवन से मैं भाग जाता हूँ, दूर भाग जाता हूँ अच्छा, पुनर मद गामी चेत, बट ऐसा भक्त भी यदि मेरे पिछे फिर से दोड़ने लगे प्रती पदम अहम तस्य सुलबा, हर पद जो मेरी तरफ लेगा, मैं उसके लिए और भी निकट आता जाओंगा पूरी लीला को गागर में सागर भरने का कारिये यहाँ पे, हरी सूरी जीरी के दारा हुआ है देखिए कृष्ण पूरी लीला से बता रहे हैं, मुझे प्रसन न करना मनुष्यों को बहुत अच्छा फल प्रतान कर सकता है किन्तु मनुष्य मेरी सेवा त्याग कर किसी शुद्रलाब के चक्कर में पढ़ जाता है परिणाम यह होता है कि जो लाव वा कमाने गया है उससे भी अधिक उसका नुकसान हो जाता है और मैं भी उस व्यक्ति से दूर भाग जाता हूँ किन्तु यदि ऐसा व्यक्ति किसी भी समय वापस मेरे पीछे भागने लगे तो मैं भी उसके द्वारा पकड़ा जाता हूँ और बद्ध हो जाता हूँ पूरी लीला के द्वारा यही रास्य समझाए गया है भगवान उस समय श्विल्य प्रभुपाज जी बताते हैं कि मैया यशोदा भगवान को बांधने का प्रयास करने लगी क्यों जी उस्वामी बोलते मैया यशोदा को डर लगा सच में भाग गया बंदरों के साथ तो कह नहीं सकते इसका इसको इधर बांध के रकना ठीक क्यों कल इंद्रपूजा का महुत सो है इस यह कहीं भागवा गया तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी इसको कहीं किसी जगह पे शांत रहने है तोड़े समय शांत रहेगा इसका दिमाग ठंड़ा हो जाएगा प्रभपाजी बोलते श्रीमत भागवत में सच फूछो तो यशोदा मुया को अपने बालक के एश्वरे का पता ही नहीं था जिसमें ना बाहर है ना भीतर है ना आदी है ना अंत है जो जगत के पहले भी है बाद में भी रहेंगे जगत के भीतर भी है और बाहर रूप में भी है और तो क्या जगत के रूप में वो स्वयम ही है यही नहीं जो सभी इंद्रियों से परे है और अव्यक्त है उनी भगवान को मनुश्य सा रूप धारण करने के कारण पुत्र समझ कर यशोदा रानी रसी से उखल में ठीक वैसे ही बान देती है जैसे कोई साधरण सा भालक हो जब माता यशोदा अपने उधमी और नटकट लड़के को रसी से बानने लगी तो वो रसी कितने उंगली छोटी पड़ गई? अच्छा आज तक हम सबने सुना है कि रसी दो उंगली छोटी पड़ गई, क्यों पड़ गई? क्योंकि दो उंगली श्री लविश्वनाच चक्रवर्ती ठाकूर ये बताते हैं हमको कि दो उंगलियों का क्या अर्थ है? पहले उंगली का अर्थ क्या है? प्रायास, उनमें थोड़ा प्रायास कम रह गया था और दूसरी उंगली का क्या अर्थ है भगवान की क्रिपा ये श्रील विश्वनाथ चक्रवर्थी ठाकूर की उत्परेक्षा है तो इस समय श्री हरी सूरी जी कहते हैं पहले एक बात तो मैं बताना चाहते हैं मेरी बात भी सुनिये क्या है ये श्रील विश्वनाथ चक्रवर्थी ठाकूर की बात तो इस समय श्रील पर भगवान को उखल से बात जा रहे हैं अर्थ सूरी जी वहाँ पे एक श्लोक लिखते हैं मेरे पिछे दोराईएगा आयम चाूरस चाूरकर्मन ये तच साहाय भागभूद इती वीक्षद वयोरबंधार हताम तत्र बबंधताम अर्थ सूरी जी कहते हैं याद कीजिए भगवान ने जब चोरी किया था और दूसरों को बाट रहे थे किसके ओपर बैठके बाट रहे थे? उखल पे इसलिए यशोदा मया सोची इसलिए यशोदा मया ने भगवान और उखल को एक दूसरे से बाट दिया आप समझ रहे हैं? अर्थ सूरी जी ये नहीं कहते कि यशोदा मया ने भगवान को उखल से बाट दिया अर्थ सूरी जी कह रहे हैं यशोदा मया ने भगवान और उखल को एक दूसरे से बाट दिया क्योंकि एक तो खुद चोर है और दूसरा चोरी के कारे में सहायता करने वाला है इसलिए दोनों को एक साथ बान दिया देखिए एक तो स्वय हम चोर है और दूसरा चोर का साथी है ऐसा मानते हुए मैया ने दोनों को एक दूसरे से बान दिया अच्छा उस समय हमने एक मैंने एक कारण तो बताया बंदन संभव नहीं हुआ क्योंकि दो उंगली छोटा पड़ गया था और हम श्रीलब विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूर के जो उन्होंने इस बारे में अपना वक्त व्य दिया है वो तो हम जानते हैं किन्तु आज मैं पहली बार श्री हरी सूरी जी का जो गूड रहस्य है इसके पीछे कि रसी क्यों छोटी पड़ गई बंदन क्यों संभव नहीं हुआ ये मैं बताना चाहता हूं ये आज का अंतिम श्लोक है श्री हरी सूरी जी का कल यहां से लिला आगे बड़ेगी तो श्री हरी सूरी जी के अंतिम श मुक्तम्प्तादाद्धरिनाततेक्षितम् मुक्तम्स्वयंदामनबंधबागभू मैं आप सबसे प्रश्न पूछना चाहता हूं मैं किसी एक व्यक्ती को पकड़ता हूं प्रभू जी आपका नाम क्या है? दीपराचप्रभू दीपराचप्रभू हरी सुरी जी एक सवाल पूछते मैं आपसे पूछता हूँ आप हाया ना में जवब दिजेगा तीक, सुरी आज मैंने आपको पकड़ लिया यसमीन कृपानू ग्रह विक्षणम अगर भगवान एक समय आपके सामने प्रकट होके आपको देख ले तो आप इस संसार में बद रहोगे या मुक्त हो जाओगे आप सभी मानते हैं कि ने अगर भगवान एक बार भी प्रकट हो जाए किसी के सामने और आपको देख ले आप बद रहोगे या मुक्त रहोगे भगवान का दर्शन करना हमारे जीवन का एक मात्रे लक्ष है श्रीला भक्ति विनो ठाकुर कहते हैं जनम सफल तार कृष्ण दर्शन जार भाग्य होई आच्छे एक बार जनम उसका सफल हो गया जिसके भाग्य में कृष्ण का दर्शन कितनी बार हो गया एक बार तो हरी सुरी जी कहते हैं यस्मिन कृपानू ग्रह विक्षनम विबोर यदि भगवान आप देख लें किसी को एक बार भी भवत्य सव वेत्तिन बंध संभवम वो व्यक्ति के सारे बंदन खुल जाते हैं वो कभी बंदन में नहीं पड़ सकता सही बात है कि नहीं बिल्कुल युक्तम तदा इसलिए तो देखो आप सभी देखो तस्वीर में देखिये सब लोग भगवान रोते रोते रसी को देख रहे है और जैसे भगवान ने रसी को देखा रसी स्वयम मुक्त हो गई और मुक्त व्यक्ति दूसरे को बंदन में कैसे डाल सकता है भला जो खुद मुक्त हो गया वो दूसरे को क्या बंदन में डालेगा इसलिए वो रसी भगवान को उस समय बान नहीं पाई जिस पर प्रभू की कृपा दृष्टी पढ़ जाती है वह अपने आप मुक्त हो जाता है अब देखिए जैसे ही कृष्ण ने रसी को देखा वह मुक्त हो गई और मुक्त व्यक्ति भी भला किसी को बंदन में डाल सकता है यह सवाल पर हरी सुरी जी ने छोड़ दिया प्रभू और सवाल का जवाब हम सब को मालूम है इसलिए रसी कभी भी भगवान को बांध नहीं पाई तो मैं बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं आप सब का पुना आज आप सब यहाँ पर उपस्चित हुए मुख्य रूप से आज मेरे लिए बहुत विशेश दिन है मैं कई वर्षों से श्री हरी सुरी जी की टिका को कह रहा हूं पर ये पहली बार है जब मैं श्री हरी सुरी जी उनका जो प्राकट्य स्थल है श्री नाशिक ये पुन्य तीर थे यहाँ पर रहके मैंने उनकी कथा मैं कह रहा हूं और आज बहुत ही विशेश दिवस है कि आज उनकी ही वमशज जो उनके ही कुल में उत्पन हुए हैं आज वे भी यहाँ पर आए और उन्होंने अपना आशिरवाद मुझे प्रदान किया यह मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि जिन टिका कार की टिका मैं कह रहा हूं उन टिका कार के ही जो वमशज है विशेश रूप से जो टिका कार श्वयम जो है अपने वमशज के रूप में उपस्तित हुए हैं ऐसा मानो मुझे प्रतीत हुआ मुझे उनकी कृपा का हमेशा अपेक्षा रहेगी मैं प्रार्तना करता हूं कि हरी सूरी जी कि यह जो टिका है ये हजारो हजारो वर्शों तक बक्तों के घृते में इसी प्रकार से रस्प्रदान करती रहे आप सभी बक्तों को बहुत बहुत धन्यवाद आप सब आज यहां पर आए श् 550 के एक वक्तव्य से हम यहांपर अν्थ करेंगे प्रभुपाजी केते हैं, शास्त्रों में अनेक नियम है, किन्तु सबसे पहला और मूल नियम एक ही है, सदा कृष्ण का स्मरण करो और उन्हें कभी भूलो मत, स्री चैतने चरीतामरित में प्रभुपाजी केते हैं, आप सब का पुना बहुत बहुत शद शद धन्यवाद, स्रुला प्रभुपाद खी है,